ये एक्सपायरी स्पेशल वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन bank nifty और nifty में किस तरीके का मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे का लॉजिक क्या है as per the price action plus option chain analysis के हिसाब से। प्लस हम लोग इस एक्सपायरी स्पेशल वीडियो में सीखेंगे कि jackpot ट्रेड को किस तरीके से आइडेंटिफाई किया जाता है और jackpot ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो bank nifty का 15 मिनट का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। इस लेवल के ऊपर अगर आप देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि सुबह मार्केट ने इसी लेवल से बाउंस बैक दिया था। इसका रीजन था पुट कॉल रेशियो, जो मैंने आपको कल के वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन करके बताया हुआ था। यहाँ पे मार्केट ने एक हैमर पैटर्न बनाया हुआ है जो एज ए सपोर्ट की तरह काम करता है। तो इस लेवल से बाउंस बैक देने के बाद दोबारा अभी मार्केट इस लेवल पर आ चुका है। तो कल के लिए हमारे लिए सैंतीस हज़ार नौ सौ अट्ठासी का जो लेवल है एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की तरह काम करेगा। अगर कल के दिन मार्केट फ्लैट या थोड़ा सा gap up gap down open होकर इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करता है तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, अड़तीस हज़ार का जो पुट है उस अड़तीस हज़ार के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। नीचे की साइड साइड में हमें 180 से 210 तक का भी टारगेट मिल सकता है और स्टॉप लॉस मात्र हमारा 60 से 70 पॉइंट का ही रहेगा। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे फिलहाल के लिए मुझे कोई बाइंग का लेवल नहीं मिल रहा है, लेकिन अगर कल के दिन मार्केट गैप अप के साथ ओपन हो जाता है तो ये अड़तीस हज़ार तीन सौ का जो लेवल है, ये अड़तीस हज़ार तीन सौ के लेवल पर दोबारा मार्केट इस तरीके का प्राइस एक्शन बनाता है तो दोबारा हम लोग क्या कर सकते हैं, ये अड़तीस हज़ार तीन सौ के लेवल के ऊपर अड़तीस हज़ार तीन सौ का जो पुट है उस पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। अभी फिलहाल देखोगे तो आप मार्केट में क्लियर कट आपको डाउन ट्रेंड दिखाई दे रहा है, तो आप लोगों को सेल ऑन राइज का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करना चाहिए। अभी देख लेते हैं कि ऑप्शन चेन का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। अभी आपके सामने मैंने bank nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है 18 नवंबर के वीकली एक्सपायरी वाला, जो कि कल है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो LIVE MARKET में वीडियो बना रहा हूँ, मार्केट अभी अड़तीस हज़ार के करीब है और ये अड़तीस हज़ार के लेवल के ऊपर पुट की साइड में आपको 25 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है, जिसमें से 12 लाख आज ही के दिन ऐड हुआ है। तो अगर कल के दिन मार्केट इसके नीचे जाना चालू हो जाता है तो ये सभी लोग ट्रैप हो जाएंगे और उनके इस ट्रैप हुए हुए पोजीशन का ही हम लोग बेनिफिट ले लेंगे। और यहाँ पे हमें जिस तरीके से मैंने आपको पुट बाय करने के लिए बोला था उस तरीके से पुट बाय करके आप यहाँ पे अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। यहाँ पे कॉल की साइड में देखेंगे तो फिलहाल मुझे कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग पोजीशन अभी कॉल की साइड में नहीं दिखाई दे रहा है, तो कल मैं वेट एंड वॉच करूंगा और कॉल की साइड में कुछ अगर बढ़िया पोजीशन बनता है तो अपने इस फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जहां पे मैं nifty bank nifty के इंट्राडे के ऑप्शन के फ्री के सिग्नल्स दे देता हूं। इस चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। यही एकमात्र मेरा ऑफिशियल चैनल है जहाँ पे एक लाख पचपन हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं।
अभी देख लेते हैं कि nifty हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। आपके सामने मैंने अभी nifty का 15 मिनट का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। यहाँ पे आपको क्लियर कट दिखाई देगा कि मार्केट ने सुबह एक रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाया और इस रेंज बाउंड मोमेंटम का अभी हम लोगों को ब्रेकआउट मिल चुका है। तो जब तक मार्केट ये 17,905 के लेवल के नीचे रहेगा, मार्केट में हम लोगों को सेल ऑन राइज का ही ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करना है। इसके पीछे का रीजन ये है कि मार्केट में अभी फिलहाल के लिए डाउन ट्रेंड चल रहा है, प्लस ओपन इंटरेस्ट का डेटा जो है वो भी हमें सेल ऑन राइज का ही स्ट्रेटजी बता रहा है। तो कल के दिन मार्केट अगर गैप अप या थोड़ा सा गैप डाउन या फ्लैट ओपन होता है और इस 17,905 के लेवल के करीब आ जाता है तो यहाँ पे हम लोग सेल का पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं अगर हमें इस तरीके का प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर मिलता है तो। तो उस केस में हम लोग 17,900 का जो पुट है वो 17,900 के पुट को हम लोग यहाँ पर बाय कर सकते हैं। हमारा स्टॉप लॉस जो रहेगा वो मात्र 15 से 20 पॉइंट का रहेगा और हमारा टारगेट जो रहेगा वो टारगेट हमारा 40 से 50 पॉइंट का यहाँ पे रह सकता है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट ने यहाँ पे एक बढ़िया मोमेंटम दिखाया हुआ था जहाँ पे बिग प्लेयर का बाइंग हुआ था। सेम उसी लेवल को मार्केट ने आज रिस्पेक्ट किया, लेकिन उस हाई को मार्केट दोबारा ब्रेक नहीं कर पाया। तो हमारे लिए अभी ऊपर का मोमेंटम कब स्टार्ट हो सकता है? जब मार्केट ये 18,007 के लेवल को अपसाइड की तरफ ब्रेक करता है तभी हम लोगों के लिए अपसाइड के मोमेंटम की प्रोबेबिलिटी है। अदरवाइज अभी फिलहाल के ओपन इंटरेस्ट के डेटा से कोई अपसाइड के मोमेंटम की प्रोबेबिलिटी नहीं लग रही है। अगर नीचे की साइड में देखोगे तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल का काम करेगा। तो जब भी मार्केट इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के करीब आ जाएगा हम लोग प्राइस एक्शन देख के डिसीजन ले लेंगे। अभी देख लेते हैं कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने आपके सामने nifty का ऑप्शन चेन लगाया हुआ है 18 नवंबर के वीकली एक्सपायरी वाला। 17,900 का जो स्ट्राइक प्राइस है वहाँ पे पुट की साइड में 36 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। 17,800 के स्ट्राइक प्राइस के ऊपर पुट की साइड में 38 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है और 17,700 के स्ट्राइक प्राइस के ऊपर 33 लाख शेयर्स का ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। तो ये ऑलमोस्ट इक्वल ओपन इंटरेस्ट हमें इंडिकेट करता है कि पुट राइटर में थोड़ी सी कन्विक्शन की कमतरता है, तो इसका ही बेनिफिट हम लोग ले लेंगे। और जब भी मार्केट में लॉन्ग अनवाइंडिंग का फॉल आ जाएगा हम लोग आइदर सेल ऑन राइज का ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करेंगे या फिर सपोर्ट ब्रेकआउट होने के बाद सिंपली नेकेड सेल का ही ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करेंगे। तो इस तरीके से कल के दिन हम लोग काम कर सकते हैं। जो लोगों को ऑप्शन चेन का फ्री का कोर्स करना है उसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel के ऊपर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी बात कर लेते हैं कि एक्सपायरी स्पेशल jackpot ट्रेड को हम लोग कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं या फिर आप उसको हीरो या जीरो ट्रेड भी कहते हो।
अभी आप लोगों को क्या करना है, डेढ़ बजे तक वेट करना है। डेढ़ बजे के बाद आपको देखना है कि कॉल में कौन से साइड की तरफ हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है। मान लो कि कॉल में अठारह हज़ार के लेवल के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है, तो हम लोग इस लेवल को ब्रेकआउट होने तक वेट करेंगे और ब्रेकआउट होने के बाद कुछ टाइम यहाँ पे सस्टेन करता है तो उस केस में हमें शॉर्ट कवरिंग का बढ़िया अपसाइडेड मोमेंटम दिखाई दे सकता है। तो उस केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, पाँच से पंद्रह से लेके बीस रुपये तक का जिसका प्रीमियम रहेगा वो हम लोगों को कॉल बाय कर सकते हैं और हमारा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो स्टॉप लॉस मात्र पाँच रुपये का रहेगा और target subject to the market movement रहेगा। सेम पुट के साइड के लिए हमें अप्लाई करना है। हम लोगों को देखना है कि पुट की साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कौन से लेवल पर बना हुआ है। मान लो कि सत्रह हज़ार आठ सौ के ऊपर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है डेढ़ बजे के बाद, तो हम लोग क्या करेंगे, इस लेवल का ब्रेकडाउन होने तक वेट करेंगे। ब्रेकडाउन के बाद कुछ मिनटों के लिए मार्केट यहाँ पे सस्टेन होकर डाउन साइड का मोमेंटम दिखाता है, तो हम लोग पुट बाय कर सकते हैं। कौन सा पुट बाय करना है जिसका प्रीमियम पंद्रह से रुपये बीस रुपये तक के बीच में रहेगा, वो out of the money put हम लोग बाय करेंगे और उसका स्टॉप लॉस जो रहेगा वो मात्र पाँच रुपये का रहेगा और target subject to the market movement रहेगा। ये टारगेट के बारे में ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियो मेरे YOUTUBE चैनल पर डाले हुए हैं, तो इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो को लाइक करने के बाद अपना जो YOUTUBE का एजुकेशनल चैनल है जिसको एक लाख नब्बे हज़ार के करीब लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है, उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए, तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो लगाऊंगा इमीडिएट आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.